हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और आपके लिए यूपी पुलिस और दिल्ली पुलिस का जो हमने स्पेशल बैच चलाया है इसकी एक क्लास लेकर आया हूं। आज की जो क्लास है वो किससे रिलेटेड है दोस्तों? आज की जो क्लास हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा द्विघातसमीकरण, ठीक है ना, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो ये चैप्टर बहुत ज़्यादा खास है और आसान भी है दोस्तों, क्योंकि इसका बेनिफिट यही रहेगा आपको कि अगर ये चैप्टर खास है तो इतना ही आसान भी रहेगा, तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहोगे आप। तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप, ठीक है, जल्दी से जल्दी अपनी नोटबुक जो भी कॉपी पेन आप ले यूज करना चाहते हो उसे साथ में लेकर बैठ जाए, क्योंकि आज ही हम इस क्लास को स्टार्ट करेंगे और आज ही इस क्लास को ख़त्म कर देंगे। ये आज की सिर्फ आज ही के दिन में एक दो दिन यानी 2-4 दिन और लग सकते हैं शायद, मैथमेटिक्स का सिलेबस पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। तो जितना जल्दी हो सके आप अपनी नोटबुक वगैरह लेकर बैठ जाइए। चलिए शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों, आज के विचार से हैं। आज का विचार क्या है? अगर आप तेज़ी से बढ़ना चाहते हो तो अकेले चलिए, लेकिन अगर दूर तक जाना है तो साथ मिलकर चलिए। ये बात सच है दोस्तों। अगर आपको ज़्यादा बड़ा अचीवमेंट गेन करना है, ठीक है, या जल्दी सबसे ज़्यादा जाना है तो अकेले चलना होगा, क्योंकि आपको अगर दूसरों का इंतज़ार करते रहोगे तो मैं आपको क्या करेंगे, लेट कर देंगे, देर से पहुंचाने देंगे वहाँ पर, ठीक है ना। अगर लंबे चलना, ज़्यादा दूर तक जाना, तो ज़्यादा दूर तक जाने के लिए फिर आपको साथ मिलकर चलना होगा। ये बात सच है। इसी भाव और इसी विचार को आप आज हम अपने मन में बैठाकर अपना कार्य स्टार्ट करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। ये एक चार्ट दिया गया दोस्तों। इस चार्ट के थ्रू पता क्या लगता है, ये स्पेशली उन बच्चों के लिए जिनके ने हाल ही में 12th किया है और हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो मेन बेनिफिट ये है कि दोस्तों जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन बच्चों को ज़्यादातर प्रॉब्लम ये रहती है कि क्या ये मेरे सिलेबस के अकॉर्डिंग है या नहीं, ठीक है ना। अगर ये मेरे सिलेबस के अकॉर्डिंग है तो ठीक है या नहीं है, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये सभी जो डिपार्टमेंट दिए गए इन सभी डिपार्टमेंट के अंदर ये चैप्टर मिलता है, ठीक है। तो निश्चिंत हो जाइए और चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली बात, अगर जैसा कि चैप्टर के नाम से आप समझ रहे होंगे, द्विघातसमीकरण क्या है, द्विघातसमीकरण, ठीक है ना। तो द्विघातसमीकरण को आप इंग्लिश में बोलते हो तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है ना। क्या बोल देते हो आप? Quadratic equation. और कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसी होगी, जैसे पहले ही नाम से ही पता लग रहा है आपको, द्विघातसमीकरण, यानी जिसकी भी पावर 2 हो उसे क्या बोल दोगे आप? द्विघातसमीकरण। समझ आया आपको? तो जिसकी भी पावर 2 होगी उसे द्विघातसमीकरण बोल दिया करोगे या द्विघात बोल दोगे। वैसे तो अगर बेसिकली देख लिया जाए तो द्विघातसमीकरण वे इक्वेशन होगी जिसके अंदर इस तरह की फॉर्म कन्वर्ट हो जाए, मतलब पहले बड़ी पावर फिर छोटी फिर छोटी, उससे भी ज़्यादा। अगर देख लिया जाए यहाँ पर दोस्तों x की पावर 0 होता है, मतलब कि किसी भी वैल्यू की पावर 0 है तो उसका मान क्या होगा? 1। अच्छा, कोई भी इक्वेशन जो आपको इस शेप में दिखाई देगी या फिर उनकी पावर डिक्रीज लेवल में होगी, पावर कैसी होनी चाहिए? पावर होनी चाहिए डिक्रीज लेवल में, ठीक है ना। अगर ऐसा है तो वो इक्वेशन आपकी द्विघातसमीकरण कहलाएगी, चाहे वो पावर 2 से भी ज़्यादा हो सकती है, ठीक है ना। तो चलिए समझते हैं दोस्तों। पहली बात तो ये थी द्विघातसमीकरण के बारे में आपको पता लगा। दूसरी मेन बात क्या है, द्विघातसमीकरण में एक यहाँ कॉन्सेप्ट होता है जिसे कहते हैं दोस्तों, मान लिया सपोज करो कि ये कोई इक्वेशन दी गई, ठीक है ना, ये हो गया आपका 7x + 12। अब सोल्व कैसे करना होता है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। एक्स स्क्वायर प्लस के यहाँ पे कितना हुआ, यहाँ पर हुआ 4 + 3 और यहाँ पे x plus 12 equal to 0। अब x square as it is, तो अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए 4x plus के 3x बराबर plus 12 equal to 0। X common ले लीजिए, यहाँ पर कितना x plus 4 और यहाँ से 3 कॉमन ले लीजिए, यहाँ पर फिर मिला x plus 4। तो यहाँ पर x plus 4 दोनों वैल्यू में कॉमन था, तो यहाँ से आपने ये कॉमन ले लिया। तो ठीक है, अगर ऐसा हुआ अब आपको करना क्या चाहिए, जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। तो अब करना ये है, जो आपको मिले x plus 3 and x plus 4 equal to 0, तो हमें इन दोनों के बराबर वैल्यू रखनी है 0। इसी तरह से यहाँ पर वैल्यू पुट करनी है 0। तो x बराबर माइनस के 3 एंड x बराबर माइनस के 4 आपको मिल जाएगा। X बराबर माइनस के 3 एंड x बराबर माइनस 4 आपको मिल जाएगा। तो अच्छा, ये x की जो वैल्यू मिली आपको, ये क्या क्या है, ये क्या हो सकती है? जो x की वैल्यू है दोस्तों, इन्हें बोलते हो आप मूल। क्या बोलते हो ना? मूल। यानी के लिए एक और वर्ड होगा शून्यांक। आपको कभी कभी एग्जाम में पूछ भी लेते हैं इसका शून्यांक क्या है, या फिर इसे बोल दोगे आप रूट। अगर इंग्लिश में बोल ले तो क्या बोल दोगे? रूट।
तो ये कुछ बातें आपको बतानी है। और डायरेक्ट ये जो प्रोसेस मैंने बताया ना दोस्तों, इस प्रोसेस को छोड़कर आपको कुछ और प्रोसेस अप्लाई करना होगा, ठीक है ना। तो वो दूसरा प्रोसेस सीखना है आपको, उसी के थ्रू सोल्व करना है। अदरवाइज एक प्रोसेस और है दोस्तों, अगर आप सोल्व सीखना चाह रहे हैं तो अगर कोई भी इक्वेशन आपको ऐसी मिलती है, ठीक है ना, इस तरह की कोई भी इक्वेशन है, आपको फैक्टर आते हैं या ना आते हैं, तो आपको अगर ना आते हो तो आपको एक फॉर्मूला याद रख लेना है, श्रीधराचार्य, ठीक है ना, जो हमारे गणितज्ञ थे उन्होंने एक फॉर्मूला बनाया था जिसका नाम था minus b plus minus under root b square minus 4ac upon कितना था 2a, b square minus 4ac upon 2a। तो इतनी, यानी ये फॉर्मूला जो बना, इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करने के बाद जैसे ही आप इस फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट करोगे तो होगा क्या, जैसे ही आपने फॉर्मूला में वैल्यू पुट की तो दोस्तों ये सभी जो भी पूरी इक्वेशन आपको कोई सी भी इक्वेशन दी गई हो होनी चाहिए क्वाड्रेटिक, उसके लिए अगर ऐसा नहीं कि x plus Y भी इसमें अटैच कर दिया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो उसका रूट निकाल देगा। क्या निकाल देगा? रूट, यानी मूल x की वैल्यू जो होगी सोल्व करने के बाद वो मूल आपको मिला करेगा, ठीक है। एक तो ये कंडीशन ये रही, दूसरी कंडीशन और सीखते हैं। एक निकालना होता है दोस्तों यहाँ पे मूलों की प्रकृति, मूलों की प्रकृति। अब प्रकृति से क्या मतलब हुआ सर, आप क्या कहना चाह रहे हैं, तो मैं समझाता हूँ। यहाँ पे नेचर निकालना है तो ये किसके थ्रू निकाल लोगे, ये निकाल लोगे आप d के थ्रू। और d बराबर d होता क्या है सर, d होता है विविध कर, ठीक है ना। क्या d क्या होता है? विविध कर। तो विविध कर क्या होता है, फॉर्मूले में b square minus 4ac, ये फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है। अच्छा, इसके बाद क्या क्या कंडीशन होगी। अच्छा, ये एक तो आपको अच्छे से याद कर लेना ये चार्ट, ठीक है ना, वैसे मैं बता भी रहा हूँ, देखो ध्यान से सुनना आपको। अगर सपोज करो कि यहाँ पे हमने पहला केस लिया, ठीक है ना, पहला केस लिया और पहले केस के अंदर लिया क्या गया उस बात को समझो। पहला केस सपोज करो d equal to 0 है, d equal to क्या है, 0। अगर d equal to 0 है तो सोल्व करने के बाद g equal to 0, तो क्या कहोगे, मूल कैसे वास्तविक होंगे, कैसे होंगे, वास्तविक, ठीक है ना। अगर दूसरी condition d equal to is greater than तो इक्वल टू 0, तो ठीक है, तो मूल वास्तविक तो होंगे ही होंगे, और क्या रहेंगे? भिन्न भिन्न। कैसे रहेंगे? भिन्न भिन्न। तो कहीं से पर नोट कर लेना दोस्तों, भिन्न भिन्न होंगे। तीसरी कंडीशन, यदि d equal to is less than equal to 0 तो मूल कैसे होंगे? मूल काल्पनिक होंगे, ठीक है ना, तो काल्पनिक होंगे। तो ये तीन कंडीशन है जो आपको याद रखनी है, डिपेंड करेगी d की वैल्यू पर, ठीक है ना। अच्छा, क्वेश्चन के थ्रू इन बात को हम समझेंगे, ठीक है ना। जो ये बात हम कर रहे हैं क्वेश्चन के थ्रू अंदर आपको सीखने को मिल जाएगी। थोड़ा सा और सीखते हैं। तो यहाँ पर अब है, सपोज करो कि दोस्तों कोई मूल दे दिया जाए, सपोज करो कि ये आपको इक्वेशन दे दी, तो ये दे दिया x equal to a and x equal to b। दो, अच्छा एक बात और याद रखनी, जितनी पावर होती है दोस्तों इतनी वैल्यू निकलेगी, इतना सोल्यूशन होना चाहिए, ठीक है ना। पावर दो थी तो दो आंसर आपको मिले, समझ आया? जितनी पावर होंगी इतने आंसर मिलेंगे आपको हमेशा। तो हमने यहाँ पर बनाया x minus ए, इसे भी इधर घटा दिया, x minus b equal to क्या हुआ 0। तो दोनों वैल्यू की मल्टीप्लाई कर दी आपने, x minus a and x minus b equal to 0। जब इनकी मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या मिलेगा, a plus b x plus a b equal to कितना मिला 0। तो अगर ये देख लीजिए तो ये क्या है दोस्तों, ये क्या थे यहाँ पे बताओ, ए और बी क्या था, ए और बी थे मूल, क्या थे ए और बी मूल। तो फिर हुआ क्या, यहाँ पर हुआ योग और यहाँ पर हुआ गुणनफल, ठीक है। तो क्या हुआ यहाँ पे गुणनफल। तो इसका मतलब यहाँ पर करना क्या है आपको, अगर पूछ लिया जाए आपको, क्या पूछ लिया जाए, ठीक है ना, ये बात तो समझ आए आपको, समझाता हूँ मैं। यदि आपको पूछ लिया जाए मूलों का, सॉरी द्विघातसमीकरण ज्ञात कीजिए, ज्ञात करो, किसके द्वारा, मूलों द्वारा, ठीक है ना। तो द्विघातसमीकरण क्या रहेगी, द्विघातसमीकरण एक अल्फा, सॉरी अगर मूलों का योग द्विघातसमीकरण निकालनी है, एक मिनट रुकिए, तो ये लिखा था हमने एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल प्लस मूलों का गुणनफल।
और इक्वल में 0 जरूर। तो ये दोस्तों एक पूरा कॉन्सेप्ट यानी एक पूरा फॉर्मूला है, ये याद रखना आपको, जैसे ही ज़रूरत पड़ेगी हम उसका प्रयोग किया करेंगे। अब और समझते हैं। सपोज करो यहाँ पे हमारी इक्वेशन क्या मिली थी अभी सोल्व करने के बाद, ये, ठीक है ना, ये अल्फा बीटा मैंने मूल मान लिया यहाँ पर, और एक इक्वेशन होती है हमारे पास कौन सी, ये, ठीक है ना। इसमें से ए कॉमन लेने के बाद आपने ख़त्म कर दिया, एक मिनट, ए कॉमन लेने के बाद ख़त्म कर दिया, और यहाँ से कर दिया आपने का सॉरी दोस्तों, यहाँ से कर दिया आपने कंपेयरिंग। तो कंपेयरिंग करने के बाद आपको पता क्या लगा, देखिए दो इक्वेशन थी आपके पास, कौन कौन सी थी, एक तो x square alpha plus beta x plus alpha beta equal to 0, ये हमने पहले सोल्व की, और दोबारा सोल्व की गई आपकी इक्वेशन ये। तो हमें यहाँ से कुछ वैल्यू निकालनी है, क्या निकालनी है ध्यान दो, जो जिसके सामने वो उसकी वैल्यू यानी तुलना कर दी आपने यहाँ पर, क्या कर दी, तुलना करने पर। तो यहाँ पर अगर अल्फा प्लस बीटा देख लिया जाए तो होगा मूलों का योगफल। क्या कहलाएगा, मूलों का योगफल। जब भी होगा तो आपको ये फॉर्मूला लगाना, या फिर इसे ऐसे भी लिख सकते हो, x का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है ना। क्या है, x का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो ये है मूलों का योगफल, ठीक है ना। इसी के द्वारा ये नोट करते चलना दोस्तों साथ साथ, जितना जल्दी नोट करोगे उतना अच्छा रहेगा, अदरवाइज आपके लिए ये फॉर्मूले अगर नहीं याद हुए तो दोस्तों क्वेश्चन होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी होगा, ठीक है ना। एक दोबारा अब मूलों का गुणनफल, गुणनफल है ये, तो इसके इक्वल टू सी, तो यहाँ पर लिख सकते हो अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो अगर आप शॉर्ट में निकालना चाह रहे हैं तो यहाँ पे ये लिख सकते हो और आप वैल्यू अपने निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं ना। ठीक है, फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अब दोस्तों स्टार्ट करते हैं, सारी बात चैप्टर की तकरीबन ख़त्म हो गई है, अब बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। ये है आपका पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा द्विघात समीकरण नहीं है। तो ठीक है ना, कौन सी द्विघात समीकरण नहीं है। तो एक खास बात और है, द्विघात समीकरण वो नहीं होगी जिसकी पावर दोस्तों सीरियल से ना हो, ठीक है, शेड्यूल से ना हो। तो यहाँ पर अगर देख लिया जाए तो ये है जिसकी पावर शेड्यूल से नहीं है, फिलहाल आपके लिए ये आंसर ठीक रहेगा, बी आंसर ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
निम्नलिखित में से किस समीकरण के मूल वास्तविक हैं? यहाँ पर मूल वास्तविक बनाने, तो मूल वास्तविक बताने के लिए क्या लगाना आपका, d बराबर b square minus 4ac। D बराबर बी स्क्वायर अगर पहली वैल्यू रख दोगे आप तो ये तो 4 का हो जाएगा कितना, 16। यानी तुलना करनी दोस्तों आपको कहें से, a x square plus b x plus c से। तो देखिए कैसे तुलना की गई आपकी, यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी मिली, ए की वैल्यू मिली आपको ए बराबर मिला 3, बी बराबर माइनस के 4, पहली वाली की बात है, और सी बराबर मिला 5, जो जिसकी जगह है ये 16 और 4 गुना ए, तो ये कितना बचा, ए कितना है 3 और सी कितना है 5, ये हुआ 20 दिया 60, तो ये तो माइनस में मिला, इसका तो वास्तविक नहीं है, है ना। यहाँ कितना हुआ, ये हुआ 12 पंजे 60, 60 में से 16 जाके माइनस में वैल्यू, ये तो नहीं है। और यहाँ पर अगर देख ले 7 7 49, ये 49 है और ये 6 दूनी 12 चौक 48, ये ठीक है दोस्तों। तो ऑप्शन कौन सा ठीक है, बी ठीक रहेगा। इससे क्या मिलने वाला आपको, 1, ठीक है ना, 1, और वो वैल्यू कैसा मिला, प्लस में, तो ये वह कैसी है, वास्तविक संख्या। अब दोस्तों जैसे मैंने बताई थी ना प्रकृति याद, तो अगर आपने वो याद की तब तो ठीक है, नहीं तो दोस्तों आपके लिए समस्या और बढ़ने वाली है। निम्नलिखित में से किस समीकरण के मूल वास्तविक है, यहाँ पे भी यही बताना है। यहाँ पे देख लीजिए, तो मूल अगर वास्तविक देख लीजिए, पहली इक्वेशन के देखोगे तो 1 माइनस 4 गुना 3, तो यहाँ पे माइनस की वैल्यू मिलती है। यहाँ पे देख लीजिए 9 माइनस के 4 गुना 2 गुना 4, तो यहाँ पे भी माइनस में मिली, और यहाँ पे तो ऑलरेडी पहले ही माइनस है, यानी 16 माइनस के 4 गुना 3 गुना 5, तो ठीक है। तो अब ये है, तो लास्ट की डी इक्वेशन जो डी ऑप्शन है ये आपका ठीक रहा, ठीक है ना दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर बताया गया कि मूल, यहाँ पर बताने मूल कैसे हैं, तो मूल निकालने हैं आपको। तो दिया क्या गया है यहाँ पर, ये ऑप्शन थोड़ा सा गलत हो गया दोस्तों, x plus 3, क्योंकि अगर देख लिया जाए ये सोल्व तो नहीं होगी इक्वेशन। अब सोल्व नहीं होगी तो अगर इक्वेशन सोल्व ना हो तो किया क्या जाए, अगर इक्वेशन सोल्व ना हो फिर लगाना पड़ता है धराचार्य दोस्तों। तो धराचार्य लगाओगे, पहले तो तुलना कर लोगे, a बराबर भी 1 है, b बराबर 1 और c बराबर है 3। तो चलिए -1 प्लस माइनस बी स्क्वायर यानी 1 माइनस के 4ac। तो दोस्तों गलत हो रहा है क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पर जो वैल्यू मिली वो माइनस में मिली, ठीक है ना, कुछ छूटा हुआ है जिसकी वजह से थोड़ा सा गलत है। अगर ये इसकी वजह से समस्या क्या होगी, यहाँ पर समस्या ये हुई, देखो यहाँ से घट 4 3 12, 12 में से एक घटने के बाद क्या मिला आपको, माइनस के 11, यानी रूट में अगर माइनस के 11 ये हो जाता है दोस्तों कॉम्प्लेक्स नंबर।
क्या हो जाता है कॉम्प्लेक्स नंबर, और जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं है, या फिर इसे बोलते हो आप सम्मिश्र संख्याएं, ठीक है ना, संख्या। तो इसलिए दोस्तों ये आपके इस क्वेश्चन ही गलत है, बस इसे देख लीजिए। नेक्स्ट पर चलते हैं। एक ही क्वेश्चन दिए गई, यहाँ पे पूछा गया कि x का मान क्या होगा। अच्छा दोस्तों, पहले तो मैंने आपको ये इक्वेशन कुछ सोल्व करनी बताई थी अलग तरीके से, बट अब मैं दूसरे तरीके से बताऊंगा। डायरेक्ट आंसर लिखना आपको। क्या दिया गया, 12, 12 के ऐसे फैक्टर करने हैं, ठीक है ना, जिससे ऐड करने के बाद 12 के ऐसे टुकड़े जिन्हें ऐड करने के बाद 7 मिले, तो 4 तिया 12। और याद रखना अगर ये साइन है तो ये दोनों वैल्यू मिलेंगे आपको कैसी, प्लस में। अगर यहाँ प्लस होता तो दोनों वैल्यू मिलती माइनस में, ठीक है ना, डिपेंड करेगा यहाँ प्लस और माइनस तो दोनों वैल्यू प्लस। तो ऑप्शन क्या रहेगा, बी ऑप्शन आपका ठीक है। कौन सा, बी ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं। यहाँ पे एक इक्वेशन दी गई और इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यहाँ पे मात्र बस करना ये है आपको, क्या दिया गया 2x² plus 1 एक साइड में रखा और यहाँ पर रख दिया आपने 3x, और यहाँ से हमने कॉमन ले लिया कितना, 2, ठीक है ना। कितना कॉमन ले लिया आपने यहाँ पर, 2 कॉमन ले लिया। तो चलिए, तो अगर यहाँ पर आप कॉमन लेना चाहते हो, मैं सोच रहा था डायरेक्ट हो जाता, बट यहाँ क्वेश्चन हो नहीं रहा है इस तरीके से दोस्तों। मैं चाह रहा था यहाँ से x लेना, तो यहाँ पर बट बच रहा है 2x हमारे पास, और यहाँ पे है ये, और यहाँ पर बचा 3x, ठीक है ना। थोड़ी सी प्रॉब्लम है, कोई बात नहीं, दूसरे तरीके से सोल्व कर देते हैं ये जो हम अप्लाई करने जा रहे हैं फॉर्मूला। तो देखो करना क्या है, इसके इस तरह के अगर सिचुएशन आपको कभी मिलती है तो यहाँ वाली वैल्यू भी यहाँ पर मल्टीप्लाई करनी है और फैक्टर करने हैं। यहाँ वाली वैल्यू की मल्टीप्लाई करने के बाद आपको फैक्टर करने हैं। तो 2 + 1 equal to 0, 2x² minus के 2x minus के x और प्लस 1 इक्वल टू 0। यहाँ से 2x common लिया आपने तो ये कितना हुआ x minus 2, sorry x minus 1, और यहाँ पर माइनस 1 लिया तो x minus 1, तो सेम हुआ। अब यहाँ पर देख लिया जाए तो x की वैल्यू कितनी मिली 1, और x की वैल्यू 1 मिली आपकी 1/2।
तो यहाँ पर दो आंसर आपके निकलने वाले हैं। अगर पहले 1 यूज करते हो आप तो 1 + 1 यानी कितना बना 2, और अगर आप रखते हो 2 तो पहले 2 एंड 1/2 और फिर 2, तो 5/2। तो यहाँ पर आंसर कौन सा ठीक रहा, ऑप्शन आपका इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन ठीक है दोस्तों। क्या है, डी ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं। यहाँ पे दिया गया है और पूछा लिया गया है कि इसके फैक्टर करो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कर देते हैं। यहाँ पर 2x² plus 12x plus के 18 इक्वल टू 0। तो यहाँ पर x² x 2 common ले लिया दोस्तों, ठीक है। अब 9 के ऐसे टुकड़े करने जिसका ऐड करने के बाद 6 मिले, तो यही हो जाएगा 3 3 9। अब यहाँ क्या बताया था ना, अगर यहाँ माइनस है तो दोनों वैल्यू प्लस, तो ये मिली माइनस में, ठीक है ना, किसमें, तो माइनस, ऑप्शन ए ठीक रहेगा यहाँ पर। चलते हैं नेक्स्ट पर। एक इक्वेशन और दी गई यहाँ पर, को हल करें, क्या करना है, इसे हल करना है। ये है x² minus 8 equal to 0, तो x² बराबर रहा 8, स्क्वायर बराबर यहाँ से हटाया रूट आपने तो रूट 8, और x बराबर आप लिखोगे आप 2 √2, तो x बराबर प्लस माइनस के 2 √2 आंसर रहा आपका, ठीक है ना। ये ऑप्शन कौन सा है, ये ऑप्शन रहा आपका सी ऑप्शन ठीक है ये। चलिए नेक्स्ट पर, यहाँ पर भी लिखा हुआ ये इक्वेशन सोल्व करनी है, तो बताना बस ये है कि 2x²। अच्छा ये दोस्तों क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस है, ठीक है ना, ये नहीं कहा जा सकता ये x है ये कुछ और है, ये 6x लिखा हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया कितना हुआ 6, और 6 के इसे ऐसे फैक्टर करने आपको ऐड करने के बाद जिससे जुड़ने के बाद ये 6 ही रहे, तो क्वेश्चन गलत होगा दोस्तों, या तो फिर ये 5 होना चाहिए, कितना होना चाहिए यहाँ पर 5। तो आपको बताना है कि मूल किस तरह के होंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर मूल पूछता है तो आपको इक्वेशन रखनी d बराबर b square, b की वैल्यू 5 25, 4 गुना 2 गुना 3, तो 6 चौक 24, तो कैसे रहेंगे 24, तो 24 में अगर देख लिया जाए तो ये कितना बना 1, और ये is greater than equal to 0, तो मूल कैसे होंगे, मूल वास्तविक और बराबर, ठीक है ना। वैसे अगर देख लिया जाए तो वास्तविक और बराबर हो सकते हैं। यहाँ पर अगर देख लिया जाए तो बी ज़्यादा अच्छा आंसर रहेगा, क्योंकि इसमें वास्तविक बराबर है और यहाँ पर मूल भिन्न भिन्न रहेंगे। एक का अगर आपका 3 है तो एक का कितना होगा, सपोज एक का 3 मिला तो एक का क्या रहेगा 5, इस तरीके से अलग अलग भिन्न रहेगी। ये मैंने एक एग्जाम्पल दिया दोस्तों, कभी आप सोचना शुरू कर दो ये कर क्या दिया आपने, ठीक है ना, ये एक एग्जाम्पल के थ्रू बात कही बस। तो नेक्स्ट पर चलते हैं।
एक और क्वेश्चन दिया गया आपको, इस क्वेश्चन में कहा क्या गया, ये क्वेश्चन है कि मूल समान है तो सी की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, मूल समान होने का मतलब 0 किसके बराबर, b² minus 4ac के इक्वल। तो यहाँ पर डी की जगह तो बी स्क्वायर और minus 4a as it is and c 0, तो इसे इधर ले लोगे आप तो सी बराबर बचा b² upon 4a, ये आपका आंसर रहा। तो सी ऑप्शन ठीक है दोस्तों, कौन सा, सी ऑप्शन ठीक है। यहाँ पे भी दिया गया कि मूल समान है, चलो अगर मूल समान है तो पी का मान निकाल दिए, निकाल देते हैं। मूल समान की वैल्यू डी बराबर 0, तो यहाँ पे क्या होता है पी स्क्वायर यानी 9, ये 4 4 दूनी 8 पी, तो इतना हो गया 9 बराबर 8 पी, है ना। तो पी बराबर रहेगा 9/8 आंसर आपका। तो कौन सा ऑप्शन ठीक है, ए। यहाँ पे भी दिया गया ये क्वेश्चन कि मूल व्युत्क्रम हो, व्युत्क्रम मतलब एक दूसरे के उल्टे, तो क्या हो सकता है। अब हमें निकालना क्या है, देखो मूलों का गुणनफल निकाल दिया, व्युत्क्रम होगा अगर एक अल्फा तो दूसरा 1 अपॉन अल्फा। अब इनका गुणनफल हुआ क्या, यहाँ पे गुणनफल हुआ सी बटे ए, कितना हुआ यहाँ पे सी बटे, अच्छा हमने लिया क्या ये मूलों का गुणनफल, मूलों का क्या लिया गया गुणनफल, ठीक है ना, ये है मूलों का गुणनफल। तो अल्फा से अल्फा कैंसिल हो जाएगा, तो सी बराबर क्या बचा आपका ए। तो कौन सा ऑप्शन ठीक है, सी ऑप्शन ठीक है आपका। ये दिया गया अगर मूल अल्फा बीटा है तो आपको बताना है इसकी वैल्यू। तो पहले आपको सबसे पहले करना ये होगा, इस वैल्यू की मल्टीप्लाई करने के बाद आप लिख दीजिए। मल्टीप्लाई कैसे लिखोगे, एक मिनट, ये रहेगी अल्फा बीटा एंड प्लस के, यहाँ पे क्या रहा 2 कॉमन हो जाएगा, alpha plus beta and plus 4, ये रहा आपको, ठीक है ना। इतना हमें मिला। अगर इतना आपको मिलता है तो यहाँ से आप निकाल सकते हो मूलों की प्रकृति। अगर इनके मूलों का योगफल देख लिया जाए तो कितना होगा 7/2, और मूलों का गुणनफल देख लिया जाए तो ये कितना रहेगा माइनस के 3/2। तो ये वैल्यू आपको यहाँ रखनी है, बस यही करना था। ये तो 3/2 और 2 गुना 7/2 और प्लस में है 4 आपका, ठीक है ना। तो ये प्लस में कितना है 4। अच्छा, तो अब होना क्या है यहाँ पे होना ये है, इस रूट दो, इस 2 से 2 कैंसिल, 7 4 11, और ये बचा आपका 1.5 और ये है प्लस में 11, तो 11, ठीक है, 11 में से एक गए 10, फिर आधा और घटा दिया 9.5 आंसर, और आंसर मिला ये प्लस का, कौन सा मिला तो डी ऑप्शन आपका ठीक है। ई दोस्तों कौन सा, ई ऑप्शन ठीक है।
ये इक्वेशन दिए गए, इसके मूल ये हो तो इसकी वैल्यू निकालनी है, निकाल देते कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसकी वैल्यू कैसे निकाल लोगे, यहाँ से अल्फा प्लस बीटा निकाल लो। सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आपकी यही है कि अल्फा प्लस बीटा निकाल लो। एक मिनट दोस्तों, क्या निकालना आपको, अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा कितना होगा, माइनस के बी बटे ए। फिर इसके बाद अल्फा इंटू बीटा निकाल दो, नहीं क्या रहेगा सी बटे ए, और हमें चाहिए सॉरी सी बटे, और हमें वैल्यू चाहिए alpha square plus beta square, alpha square plus beta square, alpha square plus beta square equal to होता क्या है दोस्तों, अच्छा एक मिनट ये थोड़ी सी बड़ी कर लो, तो होता है इसके बराबर अल्फा प्लस बीटा का whole square minus 2 alpha beta, कितना रहेगा 2 अल्फा बीटा, और इसकी वैल्यू थी बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर, और इसकी वैल्यू कितनी थी 2c बटे ए एंड ए स्क्वायर। तो यहाँ पर बची बी स्क्वायर माइनस के 2ac बटे ए स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर रहा 2ac, और ये रहा आपका सी ऑप्शन, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया यहाँ पे, ये भी कर लेते हैं। इसमें क्या कहा, ये क्वेश्चन दिए गए, इसका रूट है तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं यहाँ पे। अच्छा ये थोड़ी सी इक्वेशन गलत लिखी गई, जो थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई, यानी यहाँ पे स्क्वायर शायद नहीं होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर देख लिया जाए, यहाँ से सबसे पहले अल्फा प्लस बीटा निकालना माइनस के बी बटे ए, और अल्फा इंटू बीटा निकालना है सी बटे ए, और यहाँ पर दिया गया होगा ये, जाहिर सी बात है मेरे मानने के हिसाब से अल्फा प्लस बीटा, यानी ये वाली वैल्यू बीटा प्लस अल्फा, इसकी इधर मल्टीप्लाई कर दिया, यानी एलसीएम ले लीजिए, अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर बटे कितना हो गया अल्फा बीटा, ठीक है। अगर ये अल्फा बीटा तो इसकी वैल्यू आपने अभी निकाल ली थी ही, और इसकी वैल्यू और रख दोगे, कितनी निकाल ली थी हमने इसकी वैल्यू, इसकी निकाल ली गई थी बी स्क्वायर माइनस के 2ac upon कितना था यहाँ पर ए स्क्वायर, और इसकी वैल्यू कितनी है यहाँ पे अल्फा बीटा की है सी बटे, तो सी यहाँ पर और बटे में एक ए से ए कट जाएगी तो ए सी। तो बट दोस्तों इनमें कोई भी ऑप्शन नहीं है, लेकिन इसका मतलब यहाँ पे ये स्क्वायर होगा, क्या होगा ये स्क्वायर। अगर ये स्क्वायर होगा तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बनने वाला है अब सवाल, ठीक है ना। अब ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
तो इसमें दोस्तों थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही है मुझे, क्योंकि यहाँ पर पावर कितना बना 4 एलसीएम लेते हुए, और यहाँ पर बना स्क्वायर और बटे में बना अल्फा और बीटा का अल्फा स्क्वायर बीटा, ठीक है ना। तो इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम है, अदरवाइज जब पावर सेम होती तो फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो इस वजह से अगर देख लिया जाए तो यहाँ से अल्फा बीटा की वैल्यू तो हम अलग से निकाल नहीं सकते, चाहे कितनी भी कोशिश कर लीजिए आप। अगर वैल्यू नहीं निकाल सकते तो जाहिर सी बात है सोल्व भी करना नामुमकिन था ही है। तो चलिए दोस्तों फिर भी एक कोई बात नहीं, अगर आपको कोई एक बार ट्राई करना, मेरे ख्याल से तो अभी ये सोल्यूशन नहीं होगा क्योंकि ये क्वेश्चन ही गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर पावर सेम होनी चाहिए थी जो भी है, जिसकी वजह से फिर सॉल्यूशन हम नेक्स्ट बढ़ा रहे हैं, क्योंकि ये ना तो किसी फॉर्मूले के अंदर मिलता है, ठीक है। अगर देख लिया जाए तो ये 1% इस फॉर्मूले के वैल्यू के अंदर मिल सकता है, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, तो क्या रहेगा अल्फा की पावर 4 प्लस बीटा स्क्वायर और प्लस के 2 अल्फा स्क्वायर बीटा, ठीक है। तो ये वैल्यू मिलने वाली है। अब इस वैल्यू को मिलने की वजह से क्या समस्या आपको, यहाँ पर समस्या ये है कि दोस्तों यहाँ से हम कुछ भी सॉल्यूशन नहीं निकाल सकते, ठीक है ना। ये तो इसलिए ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन और दिया गया है, इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करोगे आप? यहाँ पे क्वेश्चन सोल्व होगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पे दिया गया आपको alpha plus beta equal to 24 है and alpha minus beta equal to क्या रहेगा आपका 8। एंड अल्फा और बीटा आप निकालना चाह रहे हैं, देखो अगर अल्फा की वैल्यू चाहिए तो दोनों वैल्यू को ऐड करके 2 से डिवाइड कर दो, 32 यानी 16, और बीटा की वैल्यू चाहिए दोनों को ऐड करने के बाद 2 से डिवाइड कर दो, तो ये कितना बचा, ये बचा आपका 16 यानी 8, ठीक है ना। तो आपको निकालना है, एक बार इनकी मल्टीप्लाई करनी, इक्वेशन निकालनी है, यह है समीकरण। तो कैसी क्या फॉर्मूला था उस समीकरण का, तो वो था एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल एंड मूलों का योगफल एक्स प्लस अल्फा बीटा मूलों का गुणनफल बराबर 0। तो x square as it is यहाँ पे तो रहा 24x, तो 24x वाली में एक ही इक्वेशन है और यहाँ पर मल्टीपल 16 8 128। तो कौन सा ऑप्शन रहा, बी ऑप्शन ठीक है, ठीक है ना, कौन सा, बी ऑप्शन आपका ठीक है। अच्छा यहाँ पे एक इक्वेशन दी गई तो इसे भी सोल्व कर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे क्या दिया गया, ये हो गया x square plus 8x equal to रहा -15। इसे 15 को आप इधर ले लोगे तो कितना रहा x square plus 8x plus 15 बराबर 0। तो इसके फैक्टर कितने होंगे, इसके फैक्टर होंगे 5 और 3। अगर ये दोनों फैक्टर हैं तो मुझे बताया था कि अगर यहाँ पर प्लस है तो दोनों माइनस में मिलने वाले हैं। तो आंसर क्या रहेगा आपका, ए ऑप्शन ठीक है।
अच्छा, थोड़े से कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है जो दोस्तों याद करके चलने हैं आपको, ठीक है ना। यहाँ पे दिया गया, अच्छा देखो आज थोड़ी सी टाइपिंग में बहुत ज़्यादा मिस है, यानी यहाँ पे इक्वेशन है x square minus 6x plus 6 equal to 0। यहाँ पे योगफल देख लिया जाए तो अल्फा बीटा इक्वल टू क्या रहा 6, एंड गुणनफल अगर देख लिया जाए तो यहाँ पे ये 6 है। हमें निकालना है अल्फा प्लस बीटा का इसकी वैल्यू, तो इसकी वैल्यू क्या होती है अल्फा प्लस बीटा का स्क्वायर और माइनस के 2 अल्फा बीटा। यहाँ पे कितना हुआ 6 का ये होगा 36 और ये हो गया 12, और यहाँ से कितना मिला आपको सोल्व करने के बाद 24। तो ये आपका आंसर रहा 24। तो सी ऑप्शन ठीक है, ठीक है ना। अच्छा, के के किन मानों के लिए मूल समान होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, कर देते हैं अभी इस क्वेश्चन को भी। तो यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर सिर्फ आपको ये करना है 2k minus 4, एक मिनट इसे एज it is रखिए, है ना, इसे एज it is रख लीजिए, k minus 4 and x plus के 2k equal to 0। मूल समान तो जाहिर सी बात d बराबर 0, b square minus 4ac, b square minus 4 इसका स्क्वायर कर दिया और 4ac, a 1 है, c कितना है इक्वल टू 0, ठीक है। नहीं तो चलो है ही यहाँ पर। अच्छा, इसके बाद करना क्या है आपको, यहाँ से 4 कॉमन लेने के बाद ख़त्म कर दीजिए। पहली भी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आपकी ये थी, तो यहाँ पर बचा क्या k minus 4 का स्क्वायर और यहाँ पर क्या बचा 2k। अब इसका होल स्क्वायर खोल दीजिए, ये भी ठीक है। तो के स्क्वायर प्लस 16 माइनस के कितना रहा 8k minus के 2k, ठीक है। तो यहाँ पर भैया आपकी इक्वेशन बनी के स्क्वायर माइनस के 10k plus के 16। तो 16 के ऐसे टुकड़े दोस्तों जिसकी फैक्टर जो ऐड करने पे कितना आ जाए 8, तो 8 दूनी 16, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन रहा बी ऑप्शन आपका ठीक है। तो यहाँ पर भी यही है कि के किस मान के लिए, वैसे इसका एक मूल दिया गया है दोस्तों, तो के का मान क्या होगा, तो कोई बात नहीं, अगर यहाँ पे एक मूल दिया गया तो दूसरा निकाल लेंगे। यहाँ पे निकाल लेते हैं, मूलों का योगफल निकाल लेते हैं। यहाँ से तो कोई प्रॉब्लम, मूलों का योगफल अगर देख लिया जाए तो होगा क्या, ठीक है। तो मूलों का योगफल होता है दोस्तों आपका यानी एक मूल तो अल्फा है, दूसरा बीटा ले लीजिए, और यहाँ पर होगा 6k, 6 minus की जगह प्लस आ जाएगा। अच्छा, इसी तरीके से मूलों का गुणनफल भी निकाल लीजिए, यहाँ पर कितना मिल जाएगा 5, तो ठीक है। अगर 5 यहाँ से मिला तो 5 से 5 कटा, तो बीटा की वैल्यू कितनी मिली 1। अब 1 यहाँ कर दोगे तो यहाँ पर भी 6, तो मतलब कि यहाँ पर पुट कर दो 5 प्लस 1 इक्वल टू 6k and k equal to क्या मिला आपको 1, है ना, के इक्वल टू क्या मिला सॉरी 1। तो सी ऑप्शन ठीक है, कौन सा सी ऑप्शन ठीक है।
ऐसा द्विघातसमीकरण जिसके मूल ये हैं, तो अगर ये मूल लिए गए तो जाहिर सी बात आपको फॉर्मूला लगाना चाहिए, कौन सा, मूलों का योगफल एंड मूलों का गुणनफल इक्वल टू क्या रहेगा, 0। जोड़ दोगे तो माइनस के प्लस के 13x, ठीक है, और गुणा कर दोगे 15 दूनी 30, तो डी ऑप्शन ठीक है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन दिए गई तो यहाँ पर x बराबर 0 से बड़ा होना चाहिए, तो x की वैल्यू क्या होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर है 2x² plus x minus 2 and minus 1 equal to 0, तो 2x² plus x यहाँ पर कितना हुआ, यहाँ पर हुआ माइनस के 3। अब इसके फैक्टर करने होंगे आपको, फैक्टर कैसे करोगे, 2 की मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ पर हो जाएगा 6, तो 6 के ऐसे टुकड़े जिसका घट के 1 आ जाए तो 3 दूनी 6 ही रहेगा। अच्छा मैं फैक्टर रख रहा डायरेक्ट दोस्तों, तो 3 माइनस के 2 एंड x minus 3 equal to 0, तो यहाँ पर कितना रहा 2x² plus के 3x minus के 2x and minus 3 equal to 0। तो यहाँ से x common ले लिया तो 2x plus 3 और यहाँ पर माइनस कॉमन ले लिया तो 2x plus 3 equal to क्या रहा 0। तो यहाँ पे 1 कॉमन लिया तो x equal to देख लिया जाए तो 1 ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो एक क्वेश्चन और दिया गया दोस्तों, ये कॉम्प्लेक्स नंबर वाला दे दिया। अच्छा, कभी भी आपके पास अगर आयोटा की वैल्यू मिलती है, सपोज करो कि अल्फा की वैल्यू दी गई आपको 2 प्लस के आई रूट 3, तो दूसरी वैल्यू जो एज it is जो आप मानोगे माइनस में लेट कर सकते हो, ठीक है ना, दूसरी वैल्यू माइनस में लेट कर सकते हो। अब यहाँ से एक बार तो आप इसे जोड़ दीजिए, जब जोड़ दोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर बच जाएगा 4, और एक बार गुणा कर दीजिए, जब गुणा करोगे तो कितना होगा 4, और 4 माइनस की होगा कितना 3, और माइनस माइनस प्लस ही रह जाएगी 7। तो अब आपको चाहिए क्या, P और Q के वास्तविक नाम, तो P की जगह रखोगे तो आप 4 और Q की जगह रखोगे, क्योंकि इक्वेशन क्या होती है, मूलों का योगफल, योगफल कितना मिला 4, 4x plus 7 equal to 0। अब ठीक है ना, तो यहाँ पे 4 की वैल्यू तो ये है, सी ऑप्शन ठीक रहेगा ना कि डी। ज़्यादातर बच्चे क्या करेंगे डी अप्लाई कर देंगे यहीं से डायरेक्ट देख के, बट ऐसा नहीं करना आपको। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे, इन क्वेश्चनों के माध्यम से हमने समझा कि किस तरीके से द्विघातसमीकरण को आप सोल्व कर सकते हैं। और आज का जो चैप्टर है ये तकरीबन आज ही फिनिश हो गया है दोस्तों। एक आवश्यक सूचना आपके लिए, हमारे इसी चैनल पर दोस्तों करंट अफेयर्स की क्लास भी आपके लिए अवेलेबल रहती है। करंट अफेयर्स की क्लास देख ले तो दो भाषाओं में है, एक तो हिंदी है, ठीक है, और दूसरी है इंग्लिश। और सबसे बेनिफिट ये है कि ये शॉर्ट वीडियोज़ है। शॉर्ट वीडियोज़ का बेनिफिट क्या होगा, शॉर्ट वीडियोज़ का बेनिफिट ये है कि 1 मिनट में आपकी करंट अफेयर्स तैयार हो जाएगी, ठीक है ना।
तो इसी के साथ दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर विदाई लेता हूं आपसे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखें। कब तक दोस्तों? जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना हो। Thanks for watching.